दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। हम देख रहे हैं कि दुनिया के मानचित्र में अलग-अलग देशों में बहुत तेजी से राजनीति बदल रही है। नए नेता आ रहे हैं, पुराने विदाई ले रहे हैं, कई नेता माफी मांगते दिखाई दे रहे हैं। इन सब के बीच हम दुनिया के कुछ देशों पर फोकस होकर चर्चा करेंगे NewsClick के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से Afghanistan, जो भारत के पड़ोस में है, सीमा नहीं लगी हुई है लेकिन हमारी काफ़ी आवाजाही, राजनीति प्रभावित होती है, जिस तरह से वहाँ चीज़ें बदल रही हैं, जिस तरह से तालिबान ने हमला किया, वहाँ के एयरपोर्ट पर हमला हुआ, आ, पिछली बार भी हमने चर्चा की थी और ये मुझे लगता है कि लंबे समय से हमारे चिंता का विषय है जिस तरह से चीज़ें घटित हो रही हैं। आप कैसे देखते हैं Afghanistan में जो चीज़ें बदल रही हैं, ख़ास तौर से अमेरिका की जो सेना है उसकी वापसी के बाद, आ, किस तरह का निगोशिएशन भारत को रखना चाहिए? कई लोग अलग-अलग ढंग की सलाह भी दे रहे हैं। आपका क्या मानना है कि Afghanistan किस तरफ बढ़ रहा है?
देखिए, पहली बात तो है Afghanistan को जब हम देखेंगे तो Afghanistan के नज़रिए से देखना चाहिए, ना कि अमेरिका या भारतवर्ष की, क्योंकि सही माने में यहाँ पर दश दशकों से वहाँ पर लड़ाई चल रही है और बहुत बड़े पैमाने की उनकी वहाँ की जो व्यवस्था है, सामाजिक व्यवस्था, ये करीब करीब ख़त्म हो चुकी है, जिस तरह की लड़ाई यहाँ से पिछले 20-25 साल से चल रहा है। Afghanistan को कोई बाहरी ताकत उसको आके कंट्रोल नहीं कर सकते। पुरानी सबक है, आज की नहीं, वो ब्रिटिशों की सबक कई बार वहाँ कोशिश की है, अफ़गान वॉर वगैरह करके ये सबक वो ले चुके थे। क्योंकि Afghanistan की अगर आप देखें, मानचित्र देखें तो देखेंगे बहुत ही पहाड़ी इलाका है और रगेड जिसे कहते हैं, बहुत देश है, तो वहाँ पर मुश, मुश्किल टेरिटरी है, बाहरी ताकत वहाँ पर जाके, अब बड़ा है, छोटा नहीं है, काफ़ी बड़ा मुल्क है, तो वहाँ जाके उसको कंट्रोल करे बाहर से, ये आसान नहीं है, मुमकिन नहीं है, ये साबित हो चुका है।
बहुत मुश्किल मुश्किल टेरिटरी है,
अमेरिका 10 साल लगातार कोशिश करके अपना काफ़ी सेना वहाँ पर इस्तेमाल करके ये सबक ले चुकी है कि वहाँ पर हम कंट्रोल Afghanistan को कर नहीं सकते। अब कैसे वहाँ से निकले, यही उनकी अब कोशिश है।
Pakistan पार्श्ववर्ती देश है, नेबर है, जैसे आपने कहा हिंदुस्तान नेबर नहीं है, Iran नेबर है, आपके उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान वगैरह मुल्क वहाँ पर सेंट्रल एशिया की नेबर है, चीन उसके नेबर है, हम उसके नेबर हैं नहीं।
जी।
और इसीलिए हमें अगर वहाँ पर राजनीति करना पड़ता है तो हम किसके ज़रिए करेंगे, उसके इंटरवेंशन हम कहाँ करेंगे? हम अमेरिका के ज़रिए वहाँ पर इंटरवेंशन कर रहे थे और हमने काफ़ी पैसा खर्चा वहाँ पर किया है उनकी अमेरिका को कहने पे। और ये हमारी लंबा प्लान रहा होगा, प्लानिंग रही होगी कि अमेरिका वहाँ काफ़ी सालों तक रहेगा तो हम उसके साथ मिलकर रहेंगे,
बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी चीज़ों में हम
Pakistan को काउंटर करेंगे और Pakistan अफगानिस्तान की सरकार के बीच में जो तनाव है उसमें हम कुछ खेल पाएंगे। ये हमारा एक नैरो जिसे कहते हैं राजनीतिक विचार से हम चल रहे थे। अब साफ है कि अमेरिका अगर हट जाता है तो तालिबान को मुकाबला करना आसान नहीं होगा और उसको कैसे उस पर खेले हिंदुस्तान, अगर कोई पार्श्ववर्ती देश के साथ आपकी दोस्ती नहीं है, ये सोचने वाली बात।
मतलब अफगानिस्तान के जितने नेबर्स हैं, जितने जिनसे उनकी सीमा मिलती है, उससे भारत की दोस्ती नहीं है।
इस वक्त Iran के साथ आपके संबंध काफ़ी ख़राब हो चुकी है क्योंकि अमेरिका के प्रेशर में आपने Iran से तेल ख़रीदना बंद कर दिया। तो आप सैंक्शंस जो अमेरिका में लगाए थे वो आपने मंजूर कर ली, नहीं तो Iran आपको सस्ते दाम पे आपको तेल देता था। तो Iran के साथ जो आपका तो आप एक चबाहार पोर्ट बना रहे थे, उसके ज़रिए अब अफगानिस्तान के लाइन जो है, कम्युनिकेशन लाइन अब बनाने की कोशिश कर रहे थे, वो करीब करीब आपने छोड़ दिया। तो आपको इंटरवीन करने के लिए कोई उस तरह से दोस्त देश नहीं है। तो वहाँ पर हमारा क्या भूमिका होगा? अब जो है हिंदुस्तान की सरकार को, भारतवर्ष को ये समझ में आ रहा है कि हमारा वहाँ पर खेलना आसान नहीं है। हमारे वहाँ पर आ, किस अगर गनी सरकार के साथ हम संबंध रखना भी चाहेंगे, कैसे रखेंगे, ये सवाल है। और गनी सरकार क्या इस तरह से लड़ाई कर पाएगा तालिबान से लंबे अरसे के लिए, सोचने की बात है। और अमेरिका जो छोड़ने के लिए मन बना चुका है कि कैसे विड्रॉ करे, मन बना चुका है, उसने अब Quad 2 का आ, सवाल उठ खड़ा किया है।
हम्म,
Quad 2 Quad 1 तो अब जानते ही है, समुंदर के लेके नॉर्थ साउथ China सी को लेके बनाने की कोशिश है हिंदुस्तान, Australia, जापान और अमेरिका, ठीक है ना। तो ये China को कंटेन करने के लिए यहाँ Quad 2 का प्रपोजल लिया है, कुछ सेंट्रल एशियन मुल्क लेके Pakistan के साथ लेके अमेरिका। तो ये जो चीज़ें हैं इसमें हमारा कोई रोल खास दिखाई नहीं पड़ रहा है और इसीलिए ब्लिंकन जब आए थे तो उसका जो बातचीत हुआ हमारे फॉरेन मिनिस्टर से, कोई ख़ास पॉजिटिव कोई नोट उसमें नहीं मिला अफगानिस्तान का सवाल पे, बल्कि एक काफ़ी सा क्या कहेंगे दुख भरी स्वर निकला कि अमेरिका बिना बताए ऐसे कदम उठा रहा है और हिंदुस्तान को, भारतवर्ष को वहाँ पर बुला के पैसा खर्च करा के बीच में फंसा दिया, हमारे अब कोई रोल नहीं है, Pakistan के साथ फिर अमेरिका जा रहा है।
जी। कदम उठा रहा है, बीच में फंसा दिया है।
तो ये Quad 2 की जो परिकल्पना है अफगानिस्तान, Pakistan, अमेरिका और कुछ देशों को लेके, इसका भी लगता है कि अमेरिका सोच रहा है कि Pakistan के ज़रिए फिर अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया में हम इंटरवीन करेंगे और चीन को और Iran को काउंटर करेंगे जो उनकी नेबर, अफगानिस्तान की नेबर है। तो कहाँ तक ये चल पाएगी अलग सवाल है। मैं पहले भी आपके साथ जब जिक्र किया था अफगानिस्तान के बारे में कहा था कि कूटनीति लोग एक ज़ीरो सम गेम सोचते हैं कि किसी का भला होगा तो किसी को नुकसान होना है। मैं समझता हूँ कि अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि उसके वहाँ शांति लाने के लिए इस ज़ीरो सम गेम नहीं कर सकते। सब देश मिल के अगर वहाँ शांति की कोशिश करे, शायद अफगानिस्तान में शांति आ सकती है। उनकी अंदरूनी शक्तियों के साथ बाहरी शक्तियों इकट्ठा मिल के एक शांति के लिए कोशिश करे तो संभावना है। अगर एक दूसरे की कूटनीति और कौन जीता कौन हारा अफगानिस्तान में करना शुरू करे तो अफगानिस्तान पे शांति लाना आसान नहीं है। और ये सब देशों के हित में है कि अफगानिस्तान में शांति आए, उसकी समाज व्यवस्था फिर से बरकरार हो। और तालिबान की जो पुरानी चाल चलन थी औरतों के खिलाफ, जानते ही हैं, कानून, गर्ल्स स्कूल बंद कर देना, जितने सारे हरकत थी, क्या उससे वो बाहर आ पाएंगे?
हम्म हम्म हम्म।
क्या जो उन्होंने एक्सट्रीम इस्लामिक एक्सट्रीमिज़्म को समर्थन करने की एक उनकी प्रक्रिया थी वो क्या ख़त्म होगी? क्योंकि उसमें चीन, Pakistan, Iran सभी उस पर भुक्तभोगी होंगे।
भुक्तभोगी हैं। अफगानिस्तान के बाद हम चलते हैं लातिन अमेरिका के एक बहुत अहम देश पेरू की तरफ। वहाँ पर जिस तरह से तकरीबन एक महीना चालीस दिन इंतज़ार हुआ, मतगणना हुई और उसके बाद नए राष्ट्रपति वहाँ पर आए, इससे क्या दृश्य बदलेगा पूरे लातिन अमेरिका में? क्योंकि हम देख रहे हैं कि लातिन अमेरिका लगातार बहुत ही वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का प्रतीक बना हुआ है, दूसरे ढंग से वहाँ पर शासन हो रहा है, उसके खिलाफ जो लोग खड़े थे, और क्योंकि पूरे लातिन अमेरिका में अमेरिका की भी बहुत गहरी दिलचस्पी रही है, तमाम जो देश रहे हैं, उसमें पेरू में इस तरह से जो वापसी है और जो पार्टी लिब्रे है उसके व्यक्ति बने हैं, काफ़ी रस्साकशी चली, वो क्या असर आपको लगता है कि पड़ेगा पूरे पेरू और लैटिन अमेरिका पर?
देखिए, पहले तो पेरू की ही बात करें कि पेड्रो कास्टियो वहाँ पर अभी चुनाव जीत चुके हैं प्रेसिडेंट की, और बहुत ही चंद वोट से उनकी जीत हुई है और इसीलिए फुजिमोरो के के, केको फुजिमोरी जो है वो कोशिश कर रहे थे कि उसको कैसे नाकाम किया जाए।
जी। जीत हुई है।
जैसे ट्रंप कह रहे थे कि हम मैं जीत गया था, चुनाव गलत हुआ, फ्रॉड हुआ, फलाने धमाका, फुजिमोरी भी वही कह रही थी इस बात पे। तो फुजिमोरी आता है आपके इनके जो पिता हैं, जो के, केको फुजिमोरी जो हार गए, अल्बर्टो फुजिमोरी उनका पिता है, वो पावर में आते हैं नाइन्टीज में। तो आते ही चुनाव जीत के आए थे, इसके बाद तुरंत उन्होंने जो ऑटो कू कहते, प्रेसिडेंट ही कू कर दिया सरकार के खिलाफ, कॉन्स्टिट्यूशन को पूरा बर्खास्त करके और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन लाया। तो फुजिमोरो को के इतिहास के साथ, फुजिमोरी के इतिहास के साथ साथ उस वक्त की लैटिन अमेरिका में ऑपरेशन कॉन्डोर करके एक प्रोग्राम था जो सीआईए के चलाया हुआ, जिसमें करीब आठ या नौ देश शिरकत किए थे, जिसपे जो डिसिडेंट्स थे, लेफ्टिस्ट थे, इनको कैसे ख़त्म किया जाए, मार दिया जाए, ये उसकी पूरी प्रोग्राम थे, जेल में डाल दिया जाए और मार दिया भी जाए। ये जो जिसका खुलासा अब तक हो रहा है और जिसके वजह से अभी भी केसेस चल रहे हैं। इटली में भी कुछ केस चले हैं कि इन इन लोगों के खिलाफ इंटरनेशनल कहीं भी, because violation of human rights कहीं भी किसी भी कोर्ट में हो सकता है। तो उसमें फुजिमोरो को फुजिमोरी के खिलाफ भी केस चले थे, ऑपरेशन कॉन्डोर वाला नहीं, पर उसके बाद का हिस्सा में जो जिन्होंने वहाँ पर डेथ स्क्वाड्स लेके कुछ क्रांतिकारी जो शक्तियाँ थी उनके खिलाफ इस्तेमाल किया, पर अपने जो ओपोनेंट्स थे उसके खिलाफ भी इस्तेमाल किया, और बहुत बड़े पैमाने पे वहाँ के जो इंडिजिनस पॉपुलेशन उनकी औरतों को उनका जो कहते हैं स्टेरिलाइजेशन किया था, और लाखों के तादाद पे किया था, कम संख्या नहीं, लाखों के तादाद में किया था। ये फुजिमोरी की इतिहास है। वो हटा इसीलिए वहाँ से उनको हटना पड़ा, जो करप्शन में पकड़े गए, तो उसीलिए जो संघर्ष हुआ वहाँ पर, इसके बाद उनको छोड़ना पड़ा। तो ये इसकी इतिहास है। केको फुजिमोरी बिल्कुल उसी राजनीति से जुड़े हुए हैं, वही शक्तियों को रिप्रेजेंट करते हैं, और ये पहली बार वामपंथी शक्ति चुनाव में इस तरह से जीत के आया है। और पेड्रो कास्टियो का जो पार्टी है वो पंद्रह परसेंट उसको वोट मिला है, सीट्स भी इतना नहीं है कांग्रेस में। तो देखना पड़ेगा शासन इस वक्त इतना डिवीजन के साथ कैसे हो सकता है। और फुजिमोरी के समय कॉन्स्टिट्यूशन का बदला गया था, और वो एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूशन है जैसे चिली में भी पिनोचे के अंडर में, जिसको हम न्यू लिबरल ये कहते हैं, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कहते हैं, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट बन गया है। तो उसकी जो ऐसे ऐसे चीज़ें उसमें है, जब तक उसको आप कॉन्स्टिट्यूशन को हटाएंगे नहीं, तो पिनोचे के कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ चिली में इस वक्त रेफरेंडम हुआ है, और उस रेफरेंडम के बाद ये डिसीजन हुआ है कि चिली में नया कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बनेगा, और उस कॉन्स्टिट्यूंसी का कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में वामपंथी और मध्यमपंथी शक्तियां वहाँ जीती है, राइट विंग वहाँ पर काफ़ी बुरी तरह से हारी है, तो उनको वन थर्ड से कम बहुमत है।
हटाएँगे नहीं।
तो चिली की कॉन्स्टिट्यूशन नई तरीके से लिखी जाएगी, ये वहाँ पर हो चुका है। यही चीज़ पेड्रो कास्टियो ने अनाउंस किया है कि हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहेंगे और नया कॉन्स्टिट्यूशन हमें चाहिए, क्योंकि उनको मालूम है इस कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए जिसमें क्लॉजेस है वामपंथी शक्ति बहुत आगे नहीं बढ़ सकता। पेड्रो कास्टियो के सामने कठिन परीक्षा है, पर उन्होंने इसीलिए सवाल क्या इकोनॉमिक पॉलिसीज देश में होगा वो उसको मुख्य रूप से न रखे, वहाँ उनको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। उन्होंने एक थोड़ा जिसको कहते हैं थोड़ा सा लिबरल सा एक इकोनॉमिस्ट को बिठाया है, कट्टर वामपंथी को नहीं बिठाया है, क्योंकि वित्त मंत्री के तौर पर फिनेंस मिनिस्ट्री, क्योंकि वहाँ पर उस तरह से फिनेंस मिनिस्ट्री चलाना इस वक्त संभव नहीं है।
वित्त मंत्री के तौर पर,
पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का डिमांड उसने पहला दिन आते ही रखा है, कहा कि हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बुलाना चाहते हैं और इसके लिए हमारी आगे वाली लड़ाई है। तो ये लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी वो देखने की ज़रूरत है। पर पेड्रो कास्टियो की और एक पहचान है जो हम आपको बताना चाहेंगे कि एंडीज़ जो पर्वतमाला है ये इसमें बहुत सारे इंडिजिनस पॉपुलेशन अभी भी हैं। तो इंडिजिनस पॉपुलेशन जहाँ जहाँ पर है, आप बोलिविया में है, इक्वाडोर में है, और ये जो लगवा मुल्क ये सब हैं, और यहाँ पर पेरू में भी है। और पेड्रो कास्टियो जिसको कहते हैं मेस्टिजो मिक्स्ड ओरिजिन के हैं, तो वो पहला मिक्स्ड ओरिजिन का प्राइम प्रेसिडेंट तो नहीं है, पर लगता है कि मेस्टिजो कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हुए पहला प्रेसिडेंट है। तो ये एक फ़र्क है मेस्टिजो ओरिजिन होना और कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो चीज़ है तो वो देखने की बात है कि कैसे पेरू की इस अंदरूनी राजनीति कैसे बदलती है, ये संघर्ष कैसे चलता है। और पूरी रीजन की जो आप बात कर रहे हैं, हाँ, भारसाम्य जो बदलता दिखता नज़र आ रहा है, क्योंकि आपका चिली है, अर्जेंटीना है, बोलिविया है, इसके बाद इस वक्त पेरू है।
क्योंकि चिली के बाद पेरू है, अर्जेंटीना
ब्राज़ील की हम चर्चा कर चुके हैं कि अगर लूला लड़ सकते हैं चुनाव में, अभी तो लगता है कि लड़ने की पूरी रास्ता खुल गया है, तो लगता है बोल्सोनारो को चांस बहुत कम है। तो लातिन अमेरिका फिर कांटा जो है बाम की ओर घूमते नज़र आ रहा है, और इसीलिए अमेरिका वहाँ पर क्या करेगी वो देखने की ज़रूरत है, क्योंकि आ, आसानी से अमेरिका लैटिन अमेरिका को छोड़ने वाला नहीं, क्योंकि उसका साम्राज्य का बहुत अंश वो मान के चलता है कैरिबियन को और लैटिन अमेरिका को।
छोड़ेगा नहीं। चलते हैं न्यूजीलैंड की तरफ थोड़ा जल्दी से।
वहाँ की जो प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा अर्डिन, उन्होंने माफ़ी मांगी और उन्होंने पैसिफिक आइलैंड के जो समुदाय हैं उनके प्रति जो अन्याय किया गया था, जिस तरह से डिपोर्टेशन किया गया था, और वो जो पूरा एक विजुअल है जिस तरह से कि वो बैठी हुई हैं और एक सफ़ेद मैट पूरा आता है और वो वापस हटा रहा जाता है, एक जो प्रतीक उस समुदाय का है कि अगर आप दिल से माफ़ी मांगना चाहते हैं तो आप इस पूरी प्रक्रिया को कीजिए। तो छोटा जेस्चर हो सकता है, काफ़ी भकवाई हुई सी भी उनकी फ़ोटो लग रही है, लेकिन आ, मुझे ये चीज़ बड़ी इसलिए भी अच्छी लगी क्योंकि हम देख रहे हैं जिस तरह से अत्याचार पूरी दुनिया में हो रहे हैं आज की तारीख में भी, उसमें कुछ मुल्कों में यह कल्पना करना, ख़ास तौर से जहां नस्ली भेदभाव, जातिगत भेदभाव और बाकी भेदभाव बहुत रहे हैं, कि एक राष्ट्रपति, एक प्रधानमंत्री सरेआम छोटी बड़ी कितना भी नुकसान उन्होंने किया हो, पब्लिकली माफ़ी मांगना और उसका एक संदेश भेजना, तो आपको लगता है कि इससे आ, कुछ गलतियां लोग मानने से कुछ फ़ायदा होता है, क्योंकि समुदाय की डिमांड बहुत लंबे समय से रही है।
देखिए, गलती जो मानी जब मान मान रही है, सही बात है, गलतियां हुई है, पर अगर आप जो गलती आप कह रहे हैं, मैं कहूँगा कि जो राज ये पॉलिसीगत जो रेस रेशियल ऑपरेशन रहा है, उसमें बड़े पैमाने पे आपका जेनोसाइड रहा है, नरसंहार हुआ बड़े पैमाने पे। Australia में हुआ है, न्यूजीलैंड में हुआ है, इंडिजिनस वहाँ की पॉपुलेशन को ख़त्म कर देना। पैसिफिक आइलैंड्स को तो कब्जा करने की बात है, और पैसिफिक आइलैंड्स को कब्जा करके वहाँ पर राज करना, वो फ्रांस, इंग्लैंड बड़े पैमाने पे वहाँ पर उनकी जो इंडिजिनस पॉपुलेशन की इकोनॉमी के ध्वस्त किया। डिएगो गार्सिया से सब जितने लोग थे वहाँ से निकाल के और कहीं फेंक दिया, इसके बाद अमेरिका को दे दिया आइलैंड। ये सब तो न्यूक्लियर बॉम्ब की टेस्टिंग जो है आपकी जानते होंगे, फ्रांस ने बड़े पैमाने पे दशकों से वहाँ पर किया था और उसका अभी तक मुआवजा जो है बहुत कम दे रहा है, ठीक है ना।
जी। हम्म हम्म जी। जी।
तो ये एक बड़े इतिहास है पॉलिनेशियन,
हमने हैटी पे भी बात की थी कि वहाँ पर भी किस तरह से पूरा का पूरा डाला गया था।
तो उसकी तो पॉलिनेशियन आइलैंड्स की अगर बात करना चाहें, जो पूरी यहाँ पर पैसिफिक आइलैंड्स की जो आप बात करें, इंडियन ओशन पैसिफिक आइलैंड्स की, तो बड़े पैमाने जो यहाँ पर क्या हुआ उसका चर्चा एक दिन करनी पड़ेगी।
जी।
पर मैं समझता हूँ कि मूल चीज़ जो दुनिया के सामने अभी तक नहीं रखा गया है कि कॉलोनियलिज्म जब निकला है तो उसका जेनोसाइड की इतिहास लोगों के सामने नहीं आया जिस तरह आना चाहिए। वो कहते हैं हाँ थोड़ी सी हाँ जेनोसाइड हो गई, थोड़ी गड़बड़ हो गई थी, तो ये इतिहास हमारे सामने नहीं है।
हम्म।
और पूरी आज की जो वेस्टर्न यूरोप और एक्सटेंशन से आपको नॉर्थ अमेरिका और Australia, न्यूजीलैंड को मैं उसके साथ जोड़ना चाहूँगा, ये है आज की दुनिया में कहते इकोनॉमिकली शक्तिशाली मुल्क, और ये अपने आप को दावेदार कहते हैं डेमोक्रेसी की, पर इनकी पूरी इतिहास बहुत साल की बात की पहले नहीं है, पचास साठ सत्तर साल की पहले की बात है, जेनोसाइड और बड़े पैमाने पे लूट लोगों की और बड़े पैमाने पे लोगों को मारने की जो इतिहास है, ऑपरेशन की इतिहास है, उस उसके इस छोटे मोटे माफ़ी से नहीं होगा। उसको इतिहास को हमें फिर से उसको देखना पड़ेगा, क्योंकि ये अभी भी कहते हैं rule based international order. Rules कौन तय करेगा? सफ़ेद देश जो है वो हमको बताएंगे रूल्स क्या है, और हम जो है उस रूल्स पे चलेंगे। इंटरनेशनल लॉ नहीं, इंटरनेशनल लॉ की बात नहीं हो रही, यूनाइटेड नेशंस की बात नहीं है, रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर जिस पे सब सफ़ेद मुल्क जो है वाइट रेसिज्म के आधार पे जो मुल्क चलता चलाए हैं इन्होंने, तो वो आपको बताएंगे कैसे हुआ है। फ्रांस, इंग्लैंड, हम तो भूले नहीं है। अभी बंगाल फैमिन में चर्चिल ने क्या कहा था कि हिंदुस्तान के बहुत लोग, बहुत ज़्यादा जनसंख्या है, लाखों मर जाए तो फ़र्क क्या पड़ता है, गांधी क्यों नहीं मरा? तो ये उनका कहने कहना था। अब फ्रांस का अल्जीरिया के इतिहास है, वियतनाम के इतिहास है, हमारे सामने है ही। तो हम इतने जल्दी भूलने वाले नहीं हैं, ठीक है ना। तो यस, एक छोटी सी भूल की उन्होंने माफ़ी मांगी है, पर अगर सफ़ेद देशों की इतिहास देखें तो बहुत माफ़ी अभी भी बाकी है।
बाकी है। मुझे लगता है कि ये ज़रूर है कि हम इस बहाने जो बर्बरता हुई, जिस तरह का एक नस्ली हमला किया गया, करने की जो पूरी की पूरा इतिहास रहा है, उसके साथ जो लूट का इतिहास रहा है, इसे सामने लाया जाए और छोटी और बड़ी माफ़ी मांगने पर मजबूर किया जाए। मुझे लगता है कि अगर इसकी भी शुरुआत हो और एक दबाव बने तमाम समूहों से, तो वो भी एक सकारात्मक चीज़ रहेगी। मानवता के पक्ष में खड़े होती सभ्यता हमें दिखाई देगी। शुक्रिया।